डियर स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ कि आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। इस वीडियो में हम देखेंगे NoticeWriting का एक अगला जो है लेवल या फिर कह सकते हैं अलग टाइप का नोटिस जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है। As the games secretary of student council you are the you are to select a school cricket team. आप स्कूल काउंसिल के सेक्रेटरी हैं, आपको गेम्स सेक्रेटरी हैं, ठीक है। तो ये एक चीज़ तो आपको मेंशन कर दिया गया कि गेम्स सेक्रेटरी हैं आप आ, और स्टूडेंट काउंसिल के। तो आप चाहें तो इसको मेंशन करें, चाहे ना भी करें तो भी चलेगा। और इसके बाद में जो है आप मेंशन कर देंगे तो अच्छा ही है। You are to select a school cricket team, आपको एक स्कूल क्रिकेट टीम को सेलेक्ट करना है to take part in the district level tournament. District level tournament में जाने के लिए जो है एक स्कूल क्रिकेट टीम का आपको सिलेक्शन करना है और ड्राफ्ट करना है नोटिस जो 50 शब्दों से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। स्कूल नोटिस बोर्ड के लिए इनवाइट करना है स्टूडेंट्स को जो selection as players and informing them about the match, और उन बच्चों को सिलेक्शन के लिए इनवाइट करना है जो इसमें इंटरेस्टेड हों, ठीक है। और फिर जो है उनको मैच के बारे में बताना भी है कि कौन सा मैच होने वाला है, उसके लिए उनका सिलेक्शन होना है। तो इस तरह का आपका नोटिस जो है जारी करना है। तो चलिए समझ लीजिए इसमें क्या क्या आपको देना है इन्फॉर्मेशन में। सबसे पहले हमें देखना है कि इसमें स्कूल का नाम मेंशन नहीं है, तो आप अपने स्कूल का नाम या गवर्नमेंट स्कूल का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद दूसरा जो पॉइंट आता है उसमें आपको नोटिस मेंशन जरूर करना है, कैपिटल लेटर्स में आप लिखेंगे नोटिस। थर्ड जो है सब्जेक्ट आपका डेट, डेट आप लेफ्ट हैंड में इस साइड में लिखेंगे और ध्यान रखना है कि आप डेट लिख रहे हैं जो इसमें सितंबर अक्टूबर जरूर आना चाहिए, पूरा लिखा हुआ होना चाहिए। और आप इस तरह से भी डेट लिख सकते हैं या फिर आप लिख सकते हैं फोर्थ सितंबर, ठीक है, आप लिख सकते हैं फोर्थ सितंबर 2022, ये भी आप लिख सकते थे। तो आपकी मर्जी है, सितंबर फोर ट्वेंटी टू लिखें चाहे कैसे भी, फॉर्मेट कोई भी हो पूरा लिखना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर मेंशन करना है किस लिए नोटिस है, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए ही तो ये नोटिस है। एक्चुअली नोटिस है किसके लिए, तो आपको क्या चूज़ करना है, school cricket team to take part in किसके लिए, डिस्ट्रिक्ट लेवल टूर्नामेंट के लिए। और वो भी कौन सा टूर्नामेंट है, क्रिकेट का। तो क्रिकेट आप इंक्लूड कर देंगे तो क्रिकेट टूर्नामेंट हो गया। अब आप नोटिस तैयार कर देंगे कि आपको ये जो है इस टूर्नामेंट का कहाँ आयोजित किया जा रहा है और कौन-कौन से बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और कैसे वो टीम सिलेक्शन में आ सकते हैं। तो देखिए, you, your school, our school is sending its cricket team to take part in the district level tournament being held in Ranchi from twenty first September to twenty six September.
तो यहाँ पे बोल रहा है कि हमारा जो स्कूल है वो अपने एक क्रिकेट टीम को भेजना चाहती है, ठीक है, District Level Tournament में पार्टिसिपेट करने के लिए, जो कि रांची में 21 सितंबर से 26 सितंबर के बीच में आयोजित होने वाला है। District Level Tournament मतलब जिला स्तरीय टूर्नामेंट जिसमें नाम होता है किसी का। The players desires to be in the school team may send their names to undersigned by the September 7। और जो भी डिजायरस, अ, स्टूडेंट्स हैं, जो मतलब इच्छुक प्लेयर्स हैं, वो स्कूल टीम, अ, जो इस स्कूल टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं, वो अपने नाम को जो है, जो भी इसकी अथॉरिटी है उसके, अ, उसके पास जमा करा दें, वो भी सितंबर 7 तक, क्योंकि आप नोटिस कितने तक जारी कर रहे हैं, तो आप ज-, जारी कर रहे हैं 4 तक, और 4 तक, अ, 4 को नोटिस जारी किया तो 4 के बाद ही जो बच्चे अपना नाम जमा कराएँगे तो 2-4 दिन आगे ले लेंगे, क्योंकि आपका जो, अ, टूर्नामेंट है वो 21 से सत्ता-, अ, 26 के बीच में होने वाला है, तो इससे काफ़ी पहले आपको जो है इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा डेट को। और उसके बाद में हम लिख देंगे we will have school level matches to select the team on September 15 and 16। और आपने ये भी बताया जो यहाँ पर जो बच्चे नाम देंगे, इन बच्चों में से जो सिलेक्शन में जाएँगे उनके सिलेक्शन के लिए सितंबर 15 और 16 को जो है मैच करवाया जाएगा स्कूल स्तर पर, ठीक है, स्कूल का मैच होगा वो। और only the selected ones will be, uh, will present our school. और जो उसमें से शामिल मतलब सेलेक्ट होंगे, जिनको हम अपनी तरफ लेंगे, उस टूर्नामेंट के लिए लेंगे, वही लोग जो है हमारे स्कूल को जो है वहाँ पर कौन से District Level Tournament में जो है, अ, रिप्रेजेंट करेंगे। तो इस तरह से ये नोटिस है। और फिर आप ज़रूर देखेंगे आपको नाम वगैरह दिया है तो नाम ज़रूर लिख देंगे। अगर आपको नाम नहीं दिया हुआ है तो आप अपना नाम, अपने फ्रेंड का नाम, किसी का भी नाम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में आपको बता देना है कि आप कौन हैं। अगर आपका यहाँ पे डेजिग्नेशन दिया गया है कि आप किस स्तर के अधिकारी हैं तो आप ज़रूर लिखें। गेम्स सेक्रेटरी हैं तो आप जो है गेम्स सेक्रेटरी लिख दें। और इसमें भी ये भी मेंशन है कि आप किसके गेम्स सेक्रेटरी हैं, स्टूडेंट्स काउंसिल के, तो आप चाहें तो इसके नीचे आप स्टूडेंट काउंसिल भी लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरह से आप लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपको कंप्लीट। और इसको बॉक्स में करना आपको बिल्कुल ज़रूरी है, इसको बॉक्स में ज़रूर करें, इसके अलग ही एक इम्प्रेशन पड़ता है एग्जामिनर के ऊपर, तो आप हमेशा इसको बॉक्स में बनाएँगे ताकि एग्जामिनर जो है देख ले कि नोटिस भैया इसने नोटिस लिख दिया है और कोई टेंशन नहीं है, अच्छे तरीके से लिखा होगा। आप चाहें तो 2-4 वर्ड्स जो है उनको आप जो है क्या कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं। जैसे स्कूल लेवल का मैच करवाना चाहते हैं, ठीक है, अंडर साइंड तो है ही आपका हाईलाइटेड। उसके बाद District Level Tournament, इसको आप हाईलाइट कर सकते हैं। और जो है रिप्रेजेंट our school, इसको भी हाईलाइट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हाईलाइट कर सकते हैं, नोटिस को हाईलाइट कर सकते हैं ब्लैक कलर से। तो ये आपका ब्लैक पेन से, तो ये इस तरह का नोटिस जो है आपको पूरे 4 टू 5 मार्क्स जो भी आपका आता है, जितने भी मार्क्स में आप उसको पूरे के पूरे गेन कर पाएँगे। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much, have a good day.